हालो व्रिवान ग्रेटिंग्स प्रॉम डॉक्टर एश्मी सुमेपथी आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे गैस्ट्रोपेरेसिस यानी स्लो स्टमक एंपटिंग के बारे में यानी खाना खाने के बाद बहुत देर तक आपका पेट अगर भरा भरा रहता है या खाना खा को जानते हैं Self के philosophies कि सिंप्टम्स क्या होते हैं हाइव चाहर का में होता है की खाना खाने के बहुत देर तक आपड़कारे लेते Gastroparesis होता क्या है? Gastroparesis होता है Gastroparesis is a combination of two words Gastric and Parasys Parasys मतलब Paralysis and Gastro मतलब Stomach से Related So जब आपका जो पेट है, वो ऐसा लगता है कि वो खाने को प्रोप्रोपेज आओट नहीं कर रहा है खाने को इंटेस्टीन्स commence में प्रोपे नहीं लेकर जा रहा है तो अगर खाना खाने के बहुत देर बाद यानि चार घंटे के बाद भी आपको भूग नहीं लग रही है आपको खाने के बाद भी मन नहीं कर रहा है कुछ और खाने का या खाना खाने के लिए आपको भूग तो बहुत तेज लगी थी बड़ आप जैसे ही खाना खाने के ल तो ये gastroparesis का एक main important symptom होता है, मतलब पहले तो आपको भूख बहुत तेज लगी थी, आप खा नहीं पाए, या अगर आपने खा लिया, तो बहुत देर तक आपको भूख नहीं लग रही, ये तोनों जो कारण अगर आपको मिल रहे हैं, that is gastroparesis, अब ये होता क्यों है, ये हो है, उस motion में slowness ला देता है, अगर ये वेगस नप affected होता है, बहुत सारे लोगों को आज गैस की समस्या है, बहुत सारे लोग दोपहर का खाना खाने के बाद शाम तक बिलकुल ड़कारते रहते हैं, गैस पास करते रहते हैं, या uncomfortable रहते हैं, तो उनके cases में भी gastroparesis होता है गैस्ट्रोपेरेसिस के एकर हम कारणों के बात करें, तो इसके जो main कारण होते हैं, एक hypothyroidism होता है, जिसमें आपका जो metabolism होता है, जिसमें आपका जो metabolism होता है, क्योंकि thyroid hormone, the main hormone that is responsible for metabolism is reduced, तो उसके कारण भी आपको होता है, बहुत लंबे समय तक अगर आप pain killers ले रहे हैं, especially aspirin, जो aspirin होती है, उसको अगर आप ले रहे हैं, उसके कारण भी होता है, diabetes is one of the most leading reason for this, gastroparesis, तो diabetes जिनको होता है, उनके अंदर 80% cases में असा देखा जाता है, जिनके अंदर uncontrolled diabetes होता है, उनके अंदर भी gastroparesis देखा जाता है, इसके लावा, scleroderma, एक autoimmune problem है, उसके अंदर हो जाता है, इसके लावा, बहुत सारे और reasons हैं, जो responsible है, gastroparesis के लिए, जैसे कि खाना खाने के बाद बिल्कुल moment नहीं करना, एक साथ में बहुत जादा खाना खालेना, खाना खाने के साथ साथ में बहुत सारा पानी पी लेना, ये सारे जो reasons हैं, ये भी gastroparesis को contribute करते हैं, तो gastroparesis के कारण, लक्षन और हमने इस सिम्टम जान लिए, अब हम जानते हैं कि इसको हम कैसे prevent कर सकते होने से, prevent करने के लिए पहली important चीज है कि खाना पांच बार में खाएं, जो आप दो बार या तीन बार में बड़े-बड़े meals खा लेते हैं, इससे अच्छा, पांच parts में उसको divide करके खाएं, सुबह, दो बार, उसके बाद, दो बज़े, तीन बज़े, पांच बज़े, जैसा भी आप को sequence बनता है, आप उसके हसाब से small meals ले सकते हैं, एक साथ में जादा खाने से better है, आप छोटे-छोटे parts में उसको divide करके खा सकते हैं, खाना खाने के साथ पानी को बिलकुल नहीं पीना है, खाना खाने के आदे गंटे पहले या आदे गंटे बाद ही पानी पीएं, इस acid को dilute कर दिया, और वो diluted acid उतनी अच्छी तरह से इस खाने को नहीं पचा पाएगी, उतनी तेगी से आगे प्रोपेल नहीं कर बाएगी, इसलिए हमें उस acid को dilute नहीं करना है, अगर हमने उसको dilute कर दिया तो बहुत देर तक उखाना आपके पेट में ही पढ़ा रहेगा, क्योंकि वो आगे जाये गए नहीं, क्योंकि अंडा जब तक वो पूरी तरह से अपना function नहीं कर लेता पेट तक उस खाने को आगे जाने नहीं देगा, तो खाना बहुत देर तक आपके पेट में पढ़ा रहेगा, इसके अलावा हम बहुत ज़ादा आपको खाने में फाइ को कम करना है, अगर आप डायबिटिक हैं तो अविसली कम करना है, अगर आप डायबिटिक नहीं है, तब ही भी मीठा और नमक दोनों को ही controlled में लेना है, controlled quantity में लेना है, रोज के रोज, तो यह सारे चीज़े हैं, जो gastroparesis को prevent कर सकती हैं काफी हद तक, खाना खाने के बाद थोड़ी चहल कदमी जरूरी है, moment करना जरूरी है, वो भी आप कर सकते हैं, इसके अलावा, अगर आप किसी और problem में हैं, old age में हैं, उस case में भी थोड़ी सी activity आप कर सकते हैं, खाना खाने के बाद एक गरम चाय या गरम पानी आप ले सकते हैं, अब हम जानते हैं कि इसकी compl complication क्या हो सकती है, तो obviously अगर आप बहुत लंबे समय से gastric की समस्य से परिशान है, सही से खा नहीं पा रहे हैं, भूक नहीं लग रही है, या भूक लग फिर भी नहीं खा पा रहे हैं, तो आपको weight loss होना शुरू हो जाता है, तो weight loss is the main thing that can be the complication of this gastroparesis, इसके अलावा, आप quality of life है, जिसके लिए सबसे ज़्यादा patient approach करते हैं, patient बताते हैं कि उनको दिन भर डकारे आते रहती हैं, लोगों के सामने आना, office में बाटके काम करना, यह सब बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, तो ये एक तरह से आपकी quality of life को भी affect करती है, बात करते हैं, होमेपेथिक गया, एक important symptom जिसके अधार पर lycopodium can be given, यह ज़्यादा तर यंग लोगों को सूट करती है, यह ज़्यादा तर उन लोगों को सूट करती है, जिनके अंदर यूरिक इस डायथिस होता है, जिनके अंदर बहुत ज़्यादा खटा पन रहता है, शेरीर में बहुत ज़्यादा lycopodium ले सकते हैं, निक्स जो दबा होती है, दाट इस चाइना, चाइना के अंदर पेशन को देखकर की पता लग जाता है कि इसको चाइना जाएगी, क्योंकि पेट एकदम गोल सा, एकदम ड्रम जासा हो जाता है, किसी भी तरफ से उसको टटच करेंगे, तो बिलकुल हाड सा मैसूस होता है, पूरा उपर और नीचे उसको तकलीफ रहती है, गैस पास नहीं होती है, ना ही उपर से होती है, ना ही नीचे से गैस पास होती है, पेशन हमेशा डिसकंफर्ट में रहता है, और आटिफिशल ड़कारे लेने के कोशिश करता है, पेशन यहां वहां से कु वहाँ जादा जिसमें अगर उसने कुछ तलाब होना खा लिया बहुत जाधा करीमी वही जीज़ आन लिए दिया जारप जाथ करते है? लेकिन किसी दिन चादी व. व. भ. अगयरा थीय這麼 है टो ऐसीी फृट और खाने के बाद अगर समस्या होती है gastroparesis की मतलब जैसे कल वो गया था शादी में और आज तक आज उसको सुबह से लेकर खाने का मनी नहीं कर रहा है यह सुबह मैंने एक एपल खा लिया लंच में ब्रेकफास्ट में और अभी तक मेरा मन नहीं कर रहा है कि मैं कुछ खाऊं ऐसे केस क्यों में और हैड्रासिस को क्यों में आपको लेना है अगर आपको gastroparesis है याद रखे कि अगर आप डायबिटिक है या अगर आपने शुगर की जास नहीं कराई है और लंबे समय से आपको पेट की समस्या बनी हुई है तो जरूर आप एक बार अपना ब्लड शुगर की ज gastroparesis यानि slow stomach emptying के बारे में तो यह जो information थी I hope कि आपको पसंद आई होगी अगर आप मुसे directly बात करना चाहते हैं तो call me for app का यूज़ कर सकते हैं जिसकी बाके की details आपको description में मिल जाएंगी और आप अगर मेरे साथ phone consultation या zoom consultation जो की बुधवार और शनिवार को available रहता है उस के थुरू अपना consultation करना चाहते हैं अपॉर्मेंट लेना चाहते हैं तो क्लीनिक के WhatsApp नमबर 7017991940 पर WhatsApp करके अपना slot बुक कर सकते हैं इसके लिए सिर्फ आपको इस पर message करना होगा सारी information आपको मिल जाएगी और आप अपना अपॉर्मेंट खुद से बुक कर सकते हैं विष्म आपको घल्ट थैंक्सरवाची